हाय गाइस, सो जितने भी स्टूडेंट्स हमारा ऐप जो भी है UNNOTI CLASSES का ऐप जो है वो जितने भी स्टूडेंट्स प्ले स्टोर से डाउनलोड कर रहे हैं, काफ़ी सारे स्टूडेंट का ये डाउट है कि वो लोग समझ नहीं पा रहे कि ऐप में पहले लॉगिन करके कैसे जाके नोट्स को लिया जाता है। ठीक है, तो मैं थोड़ा इस वीडियो के द्वारा ये समझा दूंगा आपको कि कैसे हमारे ऐप से आप जाके इजीली नोट ले सकते हो। ठीक है, या फिर जो भी क्वेश्चन पेपर है, जो भी, जो भी चीज़ें हम डालते हैं ऐप में, वो आपको कैसे लाभ उठाना है उसका। ठीक है, तो आपको क्या करना है, पहले ही आपको जो हमारा प्ले स्टोर है, गूगल प्ले स्टोर, उधर पे जाके UNNOTI CLASSES search करना है, U double N O T I UNNOTI CLASSES। अगर आप सर्च नहीं करना चाहते हो तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी आपका वो लिंक मिल जाएगा, उसके बाद कमेंट सेक्शन पे भी लिंक मिल जाएगा, और हमेशा तो हम ग्रुप में बताते हैं, लिंक देते हैं साथ में। तो आपको क्या करना है, उस लिंक पे क्लिक करके डायरेक्टली आपको गूगल प्ले स्टोर पे चले जाना है एंड डायरेक्टली आपको उधर पे UNNOTI CLASSES का ऐप मिल जाएगा। आपको उसी ऐप को डाउनलोड करना है। पहले डाउनलोड करने के बाद आप उधर पे देखना एक ऑप्शन आएगा साइन इन करके। तो आपको क्या करना है, आपके अभी जो फ़िलहाल जो एक्टिव ईमेल आईडी है उसी एक्टिव ईमेल आईडी से आपको उधर पे लॉगिन करना है। करने के बाद आपको उधर पे आपका नाम एंड फ़ोन नंबर डालने के लिए बोला जाएगा, तो आप वो बेफिक्र डाल देना, क्योंकि आपका जो भी, अ, नाम है, फ़ोन नंबर है, वो हम ये श्योरिटी देते हैं कि हम किसी के साथ कभी भी वो शेयर नहीं करेंगे। जस्ट फॉर the sake कि कौन ज्वाइन कर रहा है वो जानने के लिए हम एक रिपोर्ट रखते हैं हमारे पास। ठीक है, अभी जैसे आपने लॉगिन कर लिया, लॉगिन करने के बाद आप मेरे स्क्रीन पे अभी जो देख रहे हो सेम आपके स्क्रीन पे भी सेम ऐसा ही एक कुछ आएगा इंटरफेस, जिस पे लिखा रहेगा कि लेट्स लर्न समथिंग मोर। ठीक है, तो आपको क्या करना है, आपको ऊपर जो तीन जो आपको लाइन दिख रहा है एकदम कॉर्नर पे ऊपर एकदम तीन लाइन जो दिख रहा है उस पर क्लिक कर सकते हो, या फिर आप लेट्स गो पे भी क्लिक कर सकते हो। ठीक है, तो आप अगर तीन लाइन पे क्लिक करते हो तो आपके पास ऐसे कुछ एक इंटरफेस आएगा जिसमें साइंस, कॉमर्स, बीबीए, आर्ट्स चार ऑप्शन रहेंगे। ठीक है, नीचे होम, कोर्सेस, बैचेस, प्रोफाइल क्या है मैं समझा दूंगा। ठीक है, तो समझ लो कि आप साइंस के स्टूडेंट हो, आपको फर्स्ट सेमेस्टर के वीएससी सब्जेक्ट का नोट चाहिए, मतलब FYUG का जो सब्जेक्ट है VSC value added course, उस, उसका आपको स्पोर्ट्स का नोट चाहिए। तो आप कैसे खरीदोगे उसको, आपको क्या करना है, साइंस पे पहले आपको क्लिक करना है। साइंस पे क्लिक करने के बाद इधर पे तीन ऑप्शन मिलेंगे, एक है PYQ यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, एक है syllabus, एक है नोट्स। तो जैसे कि आपको नोट्स चाहिए तो आप नोट्स पे क्लिक करोगे। नोट्स पे क्लिक करने के बाद उसके बाद फिर से आपको तीन ऑप्शन दिए जाएंगे। क्या क्या ऑप्शन है, FYUG, TDC and HS। सो अभी आप FYUG के स्टूडेंट हो यानी four year degree course का, तो आपको क्या करना है, FYUG पे क्लिक करना है। जैसे आप FYUG पे क्लिक करते हो आपके पास फिर से आठ ऑप्शन मिलेंगे, आप कौन से सेमेस्टर का चाहिए आपको। तो ऑब्वियसली जो VSC स्पोर्ट्स का नोट है वो एक फर्स्ट सेमेस्टर सब्जेक्ट का नोट है। तो आपको क्या करना है, आपको फर्स्ट सेमेस्टर पे क्लिक करना है। जैसे ही आप फर्स्ट सेमेस्टर पे क्लिक करते हो आपके सामने कुछ एक ऐसा इंटरफेस आएगा जिस पे आपको लिखा रहेगा कि क्या-क्या नोट अभी अवेलेबल है। तो हमारे पास अभी फर्स्ट सेमेस्टर के साइंस के इन्हीं सब्जेक्ट का नोट अवेलेबल है जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, D S M chemistry, V S C sports, then V S C yoga, then D S M English and उसके बाद V S C N S S. बाकी जितने भी नोट्स है टोटल 21 सब्जेक्ट के नोट अभी फ़िलहाल हमारे पास अवेलेबल है फर्स्ट सेमेस्टर का। वो कल रात को, कल रात 12 बजे से पहले आपको ऐप में दिख जाएगा, ठीक है। और सभी का प्राइस लगभग ऐसा ही रहेगा 125 जैसा, आ, पहले पहले दो दिन, उसके बाद प्राइस को इंक्रीज़ किया जाएगा, ठीक है। तो आप अगर ख़रीदना चाहते हो डिस्काउंटेड प्राइस में तो आप इधर से डायरेक्टली ले सकते हो कल या परसों के अंदर अंदर, ठीक है। तो अभी क्या करना है, जैसे कि आपको वी एस सी स्पोर्ट्स का नोट्स, नोट्स चाहिए ना, तो वी एस सी स्पोर्ट्स कहाँ पे है, ऊपर है शायद, हाँ इधर पे वी एस सी स्पोर्ट्स है। तो मैंने क्या किया, मैंने अभी मैं मुझे क्या करना है, मुझे व्यू पे क्लिक करना है। तो जैसे ही मैं व्यू पे क्लिक करूँगा, करने के बाद मेरे पास दो ऑप्शन आता है। पहला आता है try demo P D F and उसके बाद बाय नाउ. तो आप ऑब्वियसली कुछ खरीदने से पहले पहले तो देख लोगे ना डेमो लेके कि कैसा है। तो आप अगर देखना चाहते हो, वैसे तो बेस्ट, बेस्ट नोट्स है वो मैं मतलब गारंटी के साथ बता सकता हूँ, लेकिन अगर आपको देखना है तो आप डेमो नोट पे भी क्लिक कर सकते हो। जैसे ही आप डेमो नोट पे क्लिक कर-, करते हो तो आपके सामने कुछ एक ऐसा पर यूनिट का कुछ एक डेमो आ जाएगा कि क्या-क्या उसमें मौजूद है। मतलब थोड़ा-थोड़ा रहता है क्योंकि हमें जो मेन चीज़ है वो तो हम नोट पे दे के रखते हैं, नोट का हिस्सा है जो भी हम डेमो पे देते हैं उसी का हिस्सा नोट से लिया जाता है, ठीक है। अ-, अभी मैं दो, दो चीज़ समझा देता हूँ इधर पे कि जैसे कि आपने इधर पे जो एक, अ, मतलब एक जो मून वाला ऑप्शन देख रहे हो आप ऊपर में, जैसे कि हाफ मून, उसको अगर क्लिक करते हो आप तो वो डार्क मोड में चला जाता है एंड फिर से क्लिक करने से वो लाइट मोड में आ जाता है, ठीक है, नॉर्मल मोड में। फिर आप अब जो मतलब वो जो रोटेट वाला ऑप्शन है उससे क्लिक करके आप मोबाइल को रोटेट करके भी पढ़ सकते हो नोट, ठीक है। तो अभी हम निकल जाते हैं इससे क्योंकि हमें नोट को खरीदना है। अभी क्या करेंगे, हम बाई नाउ पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही हम बाई नाउ पे क्लिक करते हैं, करने के बाद हमारे पास कुछ ऐसा एक पेमेंट पेज आ जाएगा जिस पे आपको लिखा रहेगा scan and pay with any app. मतलब आप क्या करना चाहते हो, आप या तो इधर से किसी दूसरे मोबाइल से आप स्कैन करके यहाँ से नोट ले सकते हो। दूसरे मोबाइल से जैसे ही आप स्कैन करके पेमेंट करोगे ऑटोमेटिकली वो रीडायरेक्ट होके नोट मतलब हो जाएगा, मतलब आपके पास आ जाएगा। फिर आप देखोगे कि मतलब ओरिजिनल पीडीएफ आपके पास आ चुका है, ठीक है। और साथ ही साथ अगर आप मतलब किसी दूसरे मोबाइल से पे करना चाहते हो या फिर आपके खुद के मोबाइल से पे करना चाहते हो तो आप ये भी कर सकते हो कि इसको स्क्रीनशॉट लेके आप अपने मोबाइल के जितने भी मतलब, अ, पेमेंट पेज है जैसे कि जी पे या फिर फ़ोन पे या फिर पेटीएम जो भी है, वहाँ से वहाँ पे जाके आप उधर से डायरेक्टली पेमेंट कर सकते हो, ठीक है। पेमेंट का एक टाइमिंग रहता है, 5 मिनट के अंदर पेमेंट करना है आपको, तब जाके आपको पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, पेमेंट कर लेना है। अगर पेमेंट करने के बाद कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो हमारा जो नंबर है, जो भी हमारा, अ, मतलब डाउट नंबर है, डिस्कशन नंबर जो भी है, वो नीचे दे दिए, दे देंगे हम, तो उस पर मैसेज कर, कर सकते हो आप, आपको तुरंत सोल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। जो भी अगर आपने पेमेंट किया है, अगर हमारे पास प्रूफ आ जाता है, मतलब पेमेंट अगर करते हो तो हमारे पास डायरेक्टली प्रूफ आ जाता है, तो हम डायरेक्टली आपको नोट दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसके लिए एक ऑप्शन है हमारे पास, मैं बताऊंगा अभी, ठीक है। तो पेमेंट कर लिया, पेमेंट करने के बाद नोट आ गया, ठीक है।
कभी कभार क्या होता है कि हम बताते हैं आपको, मैं एग्जिट कर देता हूँ ये पेमेंट पेज। कभी कभार क्या होता है कि मैं आपको थोड़ा एक बता देता हूँ, जैसे कि नोट पे चले जा, जाने के बाद मैं फर्स्ट सेमेस्टर पे जाता हूँ। कभी कभार क्या होता है कि हम नोट्स का जो प्राइस है वो इंक्रीज़ कर देते हैं, लेकिन कोई कोई स्टूडेंट बताते हैं कि सर इतने में हम नहीं खरीद सकते, थोड़ा हमें डिस्काउंट दे दो। तो हम क्या करते हैं, कभी कभार डिस्काउंट में भी हम नोट को देते हैं आपको, जो हम ग्रुप में बताते हैं। तो अगर हम नोट, अगर आप, हमने, अगर आपको नोट को अगर हमने डिस्काउंट में दिया तो आपने तो बाहर पेमेंट कर लिया है, तो अभी नोट कैसे मिलेगा आपको? ऐप डाउनलोड करके नोट लेने के लिए आपको क्या करना है, इधर पे ऐप में आ जाना है, व्यू पे क्लिक करना है। हम एक कूपन कोड देंगे आपको, कोई भी एक कूपन कोड हो सकता है, हम देंगे आपको। क्या करना है कि वन टाइम कूपन कोड, मतलब एक बार यूज़ कर लिया तो उसको दोबारा यूज़ नहीं कर सकते हो। तो हम क्या करेंगे, हम कूपन कोड देने के बाद ये जो कूपन कोड का एक ऑप्शन देख रहे हो आप, इधर पर आपको क्लिक करना है। जो भी हम कूपन कोड देंगे वो आपको क्लिक करना है। करने के बाद आपको अप्लाई पे क्लिक करना है, ठीक है। अगर हम गलत बताते हैं तो इधर पे दिखाएगा common coupon not accepted, coupon not accepted, मतलब अगर आप गलत कूपन कोड डालते हो तो आपका कूपन कोड एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। लेकिन सही से कर लेना तो हमारा जब भी आप अप्लाई पे क्लिक करोगे आपका नोट जो है वो आपके पास चला जाएगा विदाउट एनी फर्दर पेमेंट, क्योंकि आपने तो पहले पेमेंट कर दिया है। और कभी कभार हम गिव अवे भी करेंगे, इस बार हमने सोचा है कि कुछ गिव अवे भी करेंगे नोट्स का, जो हम बता देंगे ग्रुप पे, ठीक है। तो इसके लिए हमारा जो ग्रुप है UNNOTI CLASSES का डिग्री का ग्रुप, वो आप किसी भी सेमेस्टर का स्टूडेंट हो आप उसको ज्वाइन करके रखना, ठीक है। ठीक है, समझ लिया आपने। अभी एक चीज़ हम लॉन्च करने वाले, मतलब हम लोगों ने सोच लिया, वो है कि हमारा बैचेस, मतलब इधर पे क्या रहेगा, आपका वीडियो, आपका नोट्स के साथ आपका वीडियो रहेगा। तो किस किस को बैचेस वाला ऑप्शन चाहिए, को कौन कौन हमारा नोट्स के साथ अपना कोर्स का वीडियो भी चाहते हैं, वो एक बार नीचे प्लीज़ कमेंट करना, ताकि हमें पता चले कितना, आ, कितना डिमांड है इसका, ठीक है। तो बैच में क्या रहेगा, आपका जो वीडियो वगैरह रहेगा, वीडियो रखे रहेगा, उसके बाद नोट्स रहेगा, डीपीपी रहेगा, सब चीज़ें रहेंगी उसमें, ठीक है। तो आई होप वीडियो अच्छा लगा, वीडियो मतलब पूरा इन्फॉर्मेटिव आप, आपको समझ में आ चुका है कि UNNOTI CLASSES से कैसे नोट लेते हैं। अभी जाके आप तुरंत नोट लो, लो के पढ़ाई करो, क्योंकि जि, जि, जितने भी स्टूडेंट्स, जितने भी स्टूडेंट्स ने हमारे पास नोट लिया है, मतलब सभी, सभी का स्टूडेंट्स का बहुत अच्छा रिजल्ट आया है एंड सभी को फीडबैक बहुत अच्छा था सभी का, ठीक है। सभी को मतलब लाभ हुआ है नोट लेके। तो ऐसा नहीं है कि मतलब हम कुछ स्कैम कर रहे हैं आपके साथ या फिर कुछ भी ऐसा है जो हम नहीं दे रहे आपको नोट पैसा लेके, ऐसा नहीं है। आप नोट ले सकते हो, आप पढ़ सकते हो, आप रिजल्ट लेके हमें दिखा सकते हो, सबको खुशी मिलेगा, आपको भी, आपके पेरेंट्स को भी, हमें भी, ठीक है। तो वीडियो को एक लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना और UNNOTI CLASSES का ऐप को डाउनलोड करना, ठीक है। Thank you.